नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस YouTube channel Golus Recipe में। आज हम बनाने वाले हैं chicken masala. Chicken masala बनाने के लिए इधर हमने चार बड़े साइज़ की प्याज को लंबे टुकड़ों में काट लिया है। इधर हमने आधा किलो चिकन लिया है, यानी हाफ के जी चिकन लिया है हमने। इसे हमने मीडियम पीस में कटवाया है और इसे अच्छे से धो के हमने लिया है। इधर लगभग पंद्रह से बीस हमने लहसुन की कली ली है, इसको अच्छे से हमने छील लिया है। आपके घर में जो खड़े मसाले अवेलेबल हो आप इसमें यूज़ कर सकते हो। हमने थोड़े खड़े मसाले भी इसमें लिए हैं। गैस का फ्लेम हम ऑन कर देंगे और कढ़ाई को चढ़ा देंगे। एक टिप्स देना चाहूँगा, जब भी आप नॉनवेज बना रहे हो, चिकन बना रहे हो, मटन बना रहे हो या मछली बना रहे हो, तो आप अपनी कढ़ाई को जो है गर्म बहुत करना, जिससे से आपका चिकन या मटन कुछ बने बना रहे हो वो बहुत टेस्टी बनेगा। इधर हमने खड़े मसाले इसमें डाल दिए हैं। हमारा कढ़ाई अभी फ़िलहाल थोड़ा ही गर्म हुआ है, लेकिन हम खड़े मसाले को ज़्यादा देर तक भुनेंगे। फ्रेंड्स, खड़े मसाले को जितना हम भुनेंगे उतना अच्छा हमारा करी बनेगा, यानी कि chicken masala बनेगा। आप चाहे तो लौंग और काली मिर्च भी इसमें डाल सकते हो। मैंने काली मिर्च नहीं डाला है लौंग, क्योंकि हमारे घर में नहीं खाता कोई, इसके वजह से। अब हमने इसको अच्छी तरह से भून लिया है। हमारी कढ़ाई जो है वो भी अच्छी तरह से गर्म हो चुकी है। अब हम इसमें oil ऐड करेंगे। हमने इधर सरसों का oil लिया है। आपके घर में वेजिटेबल oil यूज़ करते हो तो आप वेजिटेबल oil यूज़ कर सकते हो। हमने इधर सरसों का oil यूज़ किया है, जिससे जो हमारे चिकन मसाले का स्वाद रहेगा वो बहुत अच्छा आएगा। जैसा कि आप देख सकते हो हमारा खड़ा मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है। अब हम इसमें पंद्रह से बीस लहसुन की कली जो हमने लिया थी उसको छोटे टुकड़े में कट करके इसमें डाल देंगे। साथ ही साथ हम इसमें प्याज भी डाल देंगे, जिसे हमने लंबे स्लाइसेस में कट कर लिया था। जैसा कि आपको पता है, जैसे हम चिकन डालेंगे हमारे प्याज जो है वो भी गल जाएगा। जब भी आप chicken masala बनाने जा रहे हो तो उस चिकन साथ में ही डाल देना प्याज के, जिससे जिससे कि हमारा चिकन भी रेडी हो जाएगा, भुन जाएगा अच्छी तरह से, हमारा प्याज जो है वो भी अच्छी तरह से गल जाएगा। सबसे पहले इसे हम थोड़ी देर तक अच्छे से भून लेंगे। इसे ज़्यादा भी नहीं भुनेंगे, जिससे जो इसका स्वाद रहेगा वो थोड़ा सा जला हुआ आएगा, इसलिए हम इसे थोड़ा सा ही भुनेंगे। अब हम इसमें चिकन ऐड कर देंगे। इधर हाफ के जी चिकन लिया है, यानी आधा किलो चिकन हमने इधर लिया था, उसको इसमें डाल दिया है और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम जो है वो हम लो रखेंगे। जैसा कि आपको पता है स्टार्टिंग में हमने कढ़ाई को ओवर हीट किया था, जिससे हमारी कढ़ाई जो है वो अभी बहुत गर्म है, इसकी वजह से गैस का फ्लेम जो है हमने लो रखा है। जैसा कि आप देख सकते हो हमारा चिकन जो है अभी थोड़ा-थोड़ा पानी छोड़ना शुरू कर चुका है, यानी आप ये इसका पानी छोड़ने का स्टेप जो है वो शुरू हो चुका है।
जैसे आप चिकन ऐड करोगे, उसके दो तीन मिनट बाद ही इसे कवर कर देना, जिससे जो आपका चिकन है वो पाँच से छः मिनट तक अच्छी तरह से भुन जाएगा और ये खाने में भी बहुत अच्छा लगेगा, स्मूथ सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इसे लगभग पाँच से छः मिनट तक अच्छी तरह से कवर कर देंगे। जैसा कि आप देख सकते हो, इसे कवर करके हो चुका है। हमारा चिकन जो है वो पानी छोड़ना शुरू कर चुका है, यानी कुक हो रहा है अच्छी तरह से। अब हम इसमें अच्छी तरह से कुक होने के लिए इसमें salt डाल देंगे। इधर वन tablespoon हमने salt लिया है। आप अपने स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हो इसमें, लेकिन हमने इधर वन tablespoon salt डाला है। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम अब हम मीडियम कर देंगे, क्योंकि हमारा कढ़ाई जो है बहुत देर से लो फ्लेम पे है, जिससे जो हमारा चिकन है वो पानी छोड़ना शुरू हो चुका है, यानी हमें अभी गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो हमारा प्याज भी है वो भी थोड़ा थोड़ा गल चुका है अच्छी तरह से। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आप जो घर में जो सब्ज़ी में मसाले ऐड करते हो, हम इसी मसाले ऐड करेंगे, ना chicken masala डालेंगे ना chicken masala powder डालेंगे। सबसे पहले इधर हमने वन टीस्पून हल्दी पाउडर लिया है, उसको हम इसमें डाल देंगे। Two teaspoon red chilli powder, one teaspoon Kashmiri लाल मिर्च, two teaspoon coriander powder, two teaspoon garam masala powder. अगर आपके घर में chicken masala अवेलेबल ना हो तो आप garam masala powder इसमें ऐड कर सकते हो। उसके बाद भी इसका जो टेस्ट रहेगा बहुत अच्छा आएगा, बहुत टेस्टी बनेगा ये। चिकन मसाले जैसे ही बहुत टेस्टी बनेगा। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जैसा कि आप देख सकते हो गैस का फ्लेम जो है वो हमने मीडियम रख लिया है, क्योंकि हमारा चिकन पानी छोड़ना शुरू कर चुका है। इसके लिए अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें जिंजर भी ऐड कर सकते हो। स्टार्टिंग में हमारे घर में जिंजर कोई खाता नहीं, इसके वजह से हमने इसमें जिंजर ऐड नहीं किया है।
इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। गैस का फ्लेम जो है वो हम मीडियम रखेंगे, नहीं तो हमारा चिकन जो है बहुत लेट तक बुन जाए, बुनेगा। हमारा चिकन सॉफ्ट नहीं होगा, यानी कि बहुत लेट तक बुनेगा। जैसा कि आप देख सकते हो हमारा प्याज जो है वो सिक्सटी परसेंट तक अच्छे से गल चुका है। अब हम इसे लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से कवर कर देंगे। दो से तीन मिनट हो चुका है। जैसा कि आप देख सकते हो हमारा मसाला जो है वो तेल छोड़ना शुरू कर चुका है, यानी बहुत अभी अच्छी तरह से भुन चुका है। नाइन्टी परसेंट तक अच्छी तरह से कुक हो चुका है। अब हम इसे फिर से दो से तीन मिनट तक कवर कर देंगे और इसे पकने देंगे। गैस का फ्लेम अब हम मीडियम टू लो के बीच में कर लेंगे, जिससे हमारा चिकन जले ना। जैसा कि आप देख सकते हो अच्छी तरह से पक रहा है। आप इसे चेक करते रहना, नहीं तो चिकन जो है आपका जल जाएगा। हमारा चिकन बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करिएगा।
आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा।